आज हम बनाएंगे ढाबा स्टाइल मसालेदार amritsari chole, जिसे बनाना बिल्कुल आसान है और सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 cup chole को वॉश करके 2 से 2.5 कप जितना गर्म पानी में थोड़ा नमक और आधे टीस्पून जितना खाने का सोडा डालकर 5 घंटे तक भिगोकर पानी के साथ ही इसे प्रेशर कुकर में लिया है। तो अब इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, 3 हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, 4 से 5 काली मरी, 3 लौंग और 1 टीस्पून अजवाइन। अब साइड बाय साइड ही हम टी डिकॉक्शन बना लेंगे, जिससे हमारे chole का एकदम बढ़िया कलर आएगा, एकदम बाहर जैसा। तो यहाँ पर मैंने 1 cup पानी गर्म कर लिया है। अब इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून जितना काली चाय पत्ती और एक उबाल आने पर इसे छान कर chole में ऐड कर लेंगे। अब बस इसे एक स्टर देंगे और मीडियम फ्लेम पे 7 से 8 विसल तक प्रेशर कुक कर लेंगे। कुकर ठंडा हो चुका है, तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं एक बढ़िया सा डार्क कलर आया है और ये अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब एक कढ़ाई में 3 टेबलस्पून जितना ऑयल लेंगे और ऑयल थोड़ा गर्म होते ही इसमें डालेंगे 2 स्लिट करी हुई हरी मिर्च, आधा टीस्पून सौंठ पाउडर, 1/4 टीस्पून हींग और इसे सौते कर लेंगे। अब यहाँ पर हम लेंगे 3 मीडियम साइज़ के टमाटर की ग्रेवी। मैंने कच्चे टमाटर को ही मिक्सर में बिना पानी के पीस लिया था। तो अब इसे 2 से 3 मिनट तक सौते कर लेंगे ताकि टमाटर का जो कच्चापन है वो निकल जाए। ग्रेवी अच्छे से कुक हो गई है। अब लेंगे 1 टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, 1.5 टेबलस्पून आमचूर पाउडर और नमक डालकर सारे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। मसाले ग्रेवी के साथ अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब इसमें डालेंगे chole और इसे ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे। अगर ये टाइम पे आपकी ग्रेवी थोड़ी थिक है तो आप पानी डालकर कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं chole का कितना बढ़िया कलर आया है और अच्छे से कुक भी हो गया है। तो अब लास्ट में 1 टेबलस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके डालेंगे और सभी को अच्छे से मिला लेंगे। ढाबा स्टाइल amritsari chole बनकर रेडी है। तो इसे धनिया से गार्निश करके सर्व कर लेंगे।